Hello everyone, welcome on my YouTube channel. इस वीडियो में हम Tianwala chemical कंपनी की डिटेल fundamental analysis करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो जैसा कि हम यहाँ देखते हैं, इस कंपनी की शेयर प्राइस अट्ठासी रुपये है और एक दिन में 20 परसेंट की तेज़ी हमें यहाँ देखने को मिली है। पिछले पाँच दिन की बात करें 21 परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न दिए। पिछले एक महीनों में 26 परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न, पिछले छः महीनों में 15 परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न, एक साल में ऑलमोस्ट साढ़े चार परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न दिए। मैक्सिमम रिटर्न्स की बात करें पिछले पाँच सालों में चौदह परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न और मैक्सिमम रिटर्न्स तीन हज़ार एक सौ साठ परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न दिए। इस stock का चार्ट पैटर्न अगर हम देखते हैं तो काफ़ी तेज़ी होने के बाद एक सौ बीस रुपये, एक सौ पच्चीस रुपये का stock आज हमें अट्ठासी रुपये देखने को मिल रहा है। तो क्या इस stock को हमें खरीदना चाहिए या अवॉइड करना चाहिए? तो हम बात कर लेते हैं कंपनीज के फंडामेंटल्स पर। तो जैसा कि हम कंपनीज के फंडामेंटल्स एंड बिजनेस को देखते हैं तो ये जो कंपनी है मैन्युफैक्चरिंग करती है extruded pipe sheet and the various polymer like PVC, PP, PP, GL, HDPE, ABS etcetera. अगर हम बात करें ये जो कंपनी है इसी के साथ साथ consumer goods, consumer durables, industrial products and packaging and real estate में भी वर्क कर रही है। मार्केट कैपिटलाइजेशन बयासी करोड़ का है, stock का लो साठ रुपए, stock का हाई एक सौ पच्चीस रुपए, पी की बात करें दो सौ बाईस है, बुक वैल्यू ऑलमोस्ट छियानवे रुपए, डिविडेंड यील्ड जीरो जीरो है, कंपनी कोई भी डिविडेंड नहीं दे रही है। ROC return on capital employed point seven seven percent है, रिटर्न ऑन इक्विटी point three nine percent है। प्रमोटर होल्डिंग भी काफ़ी शानदार हमें देखने को मिली 67 परसेंट की। अगर हम बात करें यहाँ पे प्रॉफिट्स की क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस, तो आप देख सकते हो कंपनी का क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस यहाँ पे 1.77 करोड़ का प्रॉफिट देखने को मिला था, जो कि अब यहाँ पे ऑलमोस्ट एक करोड़ का लॉस है। यानी काफ़ी प्रॉफिट करने के बाद, अच्छा प्रॉफिट अर्न करने के बाद अभी लॉस देखने को मिला है। अगर हम बात करें ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जो लॉस था 0.32 करोड़ का, जो कि कन्वर्ट होकर अभी यहाँ पे 0.37 करोड़ का देखने को मिला है। ऑल ओवर प्रॉफिट्स की बात करें तो कंपनी ने काफ़ी अच्छा प्रॉफिट यहाँ पे अर्न भी किया था, आप यहाँ देख सकते हो 2018 तक। उसके बाद कंपनी का प्रॉफिट यहाँ डाउन होते हुए देखने को मिला है। रिजर्व्स की बात करें तो कंपनी के पास काफ़ी अच्छा रिजर्व्स भी है 80 करोड़ का। और बोरिंग्स की बात करें तो ऑलमोस्ट ये कंपनी डेप्ट फ्री है, कंपनीज पे कोई भी कर्ज नहीं है। अगर हम बात करें यहाँ पे प्रमोटर होल्डिंग की, तो प्रमोटर्स के पास 67 परसेंट के स्टेक्स हैं, एफ आई एस ने point zero zero four percent के स्टेक्स हैं, डी I S के पास 0.22 परसेंट के स्टेक्स हैं, गवर्नमेंट के पास भी यहाँ पे पॉइंट ज़ीरो थ्री परसेंट के स्टेक्स हैं और बाकी पब्लिक होल्डिंग हम देखें तो 32 परसेंट की हमें यहाँ देखने को मिली है, यानी काफ़ी अच्छी प्रमोटर होल्डिंग देखने को मिली। बस यहाँ पे कंपनी का जो बिजनेस है प्लास्टिक सेक्टर का है, इस वजह से इस कंपनीज में काफ़ी ज़्यादा उतार चढ़ाव हमें देखने को मिले हैं, काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल हमें इस stock में, इस कंपनीज में देखने को मिला है। बट ऑल ओवर कंपनी का जो बिजनेस है और कंपनीज के जो फंडामेंटल्स है स्ट्रॉन्ग हमें देखने को मिले। अगर ये कंपनी नेक्स्ट क्वार्टर में अच्छा प्रॉफिट अर्न करती है तो इस कंपनी की और इस stock की प्राइस में काफ़ी तेज़ी हमें देखने को मिलेगी। अगर हम बीएसई पर इस stock के एनालिसिस करते हैं तो आप यहाँ देख सकते हो इस कंपनी ने 2000 कोई भी यहाँ पे डिविडेंड नहीं दिया है, बट ऑल ओवर अगर हम लॉन्ग टर्म के हिसाब से बात करें तो काफ़ी बेहतरीन रिटर्न ये कंपनी दे सकती है। बट आपको पेशेंस रखना होगा, होल्ड रखना होगा और कम क्वांटिटीज़ में आपको इन्वेस्टमेंट करना होगा। अगर बहुत ज़्यादा क्वांटिटीज़ में आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा ये रिस्की भी हो सकता है। तो इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने financial advisor से बातचीत कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब शेयर कीजिए। थैंक यू दोस्तों।